Hello everyone, today we'll start our new topic which is finding area of triangle and rectangle. बच्चों रेक्टेंगल और ट्रायंगल के जो क्वेश्चंस आते हैं Coordinate Geometry में, उसको किस तरह से उन क्वाड्रेंट्स को यूज करते हुए, कार्टेशियन प्लेन को यूज करते हुए सोल्व करना होता है, ये आज हम बच्चों सीखेंगे। ठीक, इंपॉर्टेंट है, फोर मार्क्स का क्वेश्चन आपके जरूर बनता है इस चैप्टर से और बेसिकली इस पैटर्न पे जरूर बनता है, तो ध्यान रखिएगा बच्चों। हम बेसिक NCERT CBSE कवर कर रहे हैं। जो बच्चे Olympiad, IMO वगैरह की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो डायरेक्टली मेरे से कॉन्टेक्ट कर सकते हैं स्पेशल क्लासेस के लिए, जो कि NTSE Olympiad के लिए चलती है। ठीक है बच्चों, ये है हमारा बेसिक कोर्सेस, पूरा बेसिक फंडामेंटल्स। किसी भी स्टूडेंट को किसी भी तरह का अगर डाउट है, आराम से आइए, मुझसे वो डाउट क्लियर कीजिए। ठीक है, मैं live classes पढ़ाता हूँ, वहां पर आ जाइए यार आप, आप ठीक है, कमेंट्स के थ्रू आप पूछ सकते हो किसी भी तरह से। तो ठीक है बच्चों, आज का चैप्टर स्टार्ट करते हैं। आज का जो ये टॉपिक मैंने बनाया है इसको देखते हैं क्या क्या है इसके अंदर क्वेश्चंस। ठीक है, बने रहिएगा मेरे साथ। ओके, सो नाउ ठीक बात, जैसा कि टॉपिक लिखा हुआ है, हम लोग आगे बढ़ते हैं। एक क्वेश्चन से मैं इसको समझता हूँ। क्वेश्चन मैंने लिया है, find the area of triangle ABC. अब ट्राइंगल एबीसी का एरिया वैसे तो हमें अगर लेंथ और ब्रेड्थ दी होती या डायमेंशन दी होती ट्राइंगल की तो निकाल लेता मैं, लेकिन बच्चों यहां पर हमें क्या दिया हुआ है, ओ बी सी। एक्चुअली ये ओ नहीं है, ये ए ही है, क्लियर। यानी थ्री पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट आपको दे रखे। तो सबसे पहले हमारा काम होगा बच्चों यहां पर कार्टेशियन प्लेन, यानी जो प्लेन आपको ग्राफ दिख रहा है ना यहाँ पर, जो मैंने बना रखा है यहाँ पर, इसमें हमें इन पॉइंट्स को प्लॉट करना, जो कि मैंने आपको पिछली क्लासेस में अच्छे से बता दिया है किस तरह से पॉइंट को प्लॉट करना होता है। ठीक है, क्या बोलते हैं बच्चों इस जीरो वाले जीरो जीरो जिसको बोलते हैं हम क्या बोलते हैं इसको, ओरिजिन, जिसके कोऑर्डिनेट यानी जिसके एक्स और वाई कोऑर्डिनेट जीरो जीरो होते हैं उसको बोलते हैं बच्चों ओरिजिन, जहां से हम शुरुआत करेंगे। समझ आ गए बच्चों? चलो ये ग्राफ को देखते हैं, या फिर ये जो मैंने बना रखा है, प्लॉट किया हुआ है प्लेन, इसको देखते हैं। सबसे पहले मैंने एक्स एक्स डैश बनाई, वाई वाई डैश बनाया, आपको आता ही है ये तो क्लियर समझ में आ रहा होगा आपको। थोड़ा जूम कर लेते हैं इसको। ठीक बात। अब नाउ बच्चों हमें सबसे पहले प्लॉट करना है ओ को, यानी जीरो जीरो जिसके कोऑर्डिनेट है, तो जीरो जीरो तो स्टूडेंट्स हमें आगे बढ़ना नहीं, यानी एक्स भी जीरो चलना है, वाई भी जीरो चलना है, इसका मतलब चलना नहीं है, यहाँ से स्टार्ट करना ओरिजिन की कोऑर्डिनेट है जहां से हमने शुरुआत की थी। चलो पहला पॉइंट आपका प्लॉट हो चुका है। नाउ मैं बात करता हूं बच्चों बी की, सेकंड नंबर वाला। तो बी अगर पॉइंट मैं प्लॉट करूंगा तो सबसे पहले मुझे टू चलना है, फिर जीरो चलना है। टू क्या चलना है मुझे, एक्स एक्सिस में टू चलना है। तो एक्स कोऑर्डिनेट कितना है, टू है, तो मैंने स्टार्ट किया चलना वन और ये टू, यहां आ गया मैं।
उसके बाद टू पर रुकना नहीं है मुझे, टू से जीरो चलना है। अब बच्चों आपको पता है जीरो यानी वैल्यू है ही नहीं, यानी आपको आगे बढ़ना नहीं है, तो इसका मतलब जो बी कोऑर्डिनेट होंगे बच्चों वो यहीं पर होंगे। मैंने लिख भी दिया है यहाँ पर, दिख रहा है आपको, लिख रहा है यहाँ पर, ऐसे आपको करना होता है। अच्छा, ये डिस्टेंस जो होती है वो इक्वल होती है, चाहे ऊपर हो चाहे नीचे हो। अब हम बच्चों बात करते हैं सी वाले की। पॉइंट सी को प्लॉट करते हैं। सबसे पहले चलते हैं जीरो, यानी एक्स आपको चलना है बच्चों जीरो, तो कहीं चलना ही नहीं है, मैंने चालू कर दिया यहाँ पर, जीरो ही रखा है। अब वाई देखा मैंने कितना है, वो थ्री है, थ्री है वाई और पॉजिटिव है, पॉजिटिव है तो ऊपर चलूंगा मैं, करेक्ट है, ये आ गया मैं ऊपर, तो मैंने थ्री को मार्क कर दिया। तो ये था मेरा सी के कोऑर्डिनेट। बच्चों मैंने यहां पर तीनों पॉइंट्स को प्लॉट कर दिया और जैसे ही मैंने पॉइंट्स को प्लॉट किया मैंने यहां पर एक फिगर देखा, वो था राइट एंगल्ड ट्राइंगल। दिख रहा है आपको? ये देखो देखो देखो, फटाफट से देखो, राइट एंगल ट्राइंगल बन रहा है आपका। इसको अगर मैं मिला देता हूं, तीनों पॉइंट्स को अगर मैं मिला देता हूं, राइट एंगल ट्राइंगल बन रहा है। क्वेश्चन पूछा भी यही है, देखो find the area of triangle ABC. अब ए तो है नहीं, ओ कर रखा है उसको, ए को कोई दिक्कत नहीं है, चलेगा। अब बच्चों कैसे निकालेंगे, यही आपका काम। भाई ट्राइंगल तो मालूम चल गया, लेकिन डायमेंशन आपको पता नहीं है। हमें पता है ट्राइंगल का formula half base into height. अब बेस मिल जाए और हाइट मिल जाए तो आंसर मिल जाए। अब मैंने बेस और हाइट कैसे निकाला बच्चों, देखो ये था मेरा ट्राइंगल ओ बी सी, क्लियर। तो बेस के लिए मुझे क्या करूंगा, ये रहा मेरा बेस, ओ बी आपका बेस है और ओ सी आपकी हाइट है, तो ओ बी मुझे निकालना है तो कितना निकलेगा, स्टार्ट किया मैंने जीरो से, जीरो से वन और वन से टू, यानी टोटल कितना डिस्टेंस है कवर किया इसने ओ बी में टू लिखा मैंने यहाँ पर टू, बेस की वैल्यू मैंने टू लिखी, करेक्ट है। सेम एज बच्चों मैं बात करूंगा यहाँ पर एच की हाइट की जो कि है ओ सी, तो ओ सी की हाइट कितनी है देखो देखो जीरो से वन, वन से टू, टू से थ्री, यानी जीरो से सी तक की डिस्टेंस, यानी ओ से सी तक की डिस्टेंस कितनी है बच्चों, थ्री। यूनिट्स यहाँ पर दे नहीं रखी है, आप ओनली यूज करो डायमेंशन जो, जो भी लिख रही है डायमेंशन। एच की वैल्यू मैं थ्री रख दूंगा। अब फॉर्मूला में पुट करना है, हाफ बेस इंटू हाइट करना है, टू से टू कट जाएगा, बचेगा बच्चों थ्री। यही है आपका आंसर। तो इस तरह से हम COORDINATE GEOMETRY को यूज करते हुए भी ट्राइंगल्स का एरिया निकाल सकते हैं। अब एक क्वेश्चन रेक्टेंगल का भी देख लेते हैं, आ जाओ फटाफट से। दिख रहा होगा आपको ग्राफ में रेक्टेंगल बन रहा है, तो समझने से पहले पहले क्वेश्चन देख लो आप क्या पूछ रहा है वो। Find the area of rectangle ABCD. एक एबीसीडी आपका रेक्टेंगल है जिसके कोऑर्डिनेट्स आपको दे रखे हैं। तो स्टेप फर्स्ट वही क्या करना है, हमें सबसे पहले पॉइंट्स को प्लॉट करना है graph paper पे या जो भी आपके पास अवेलेबल है उस पर आपको पॉइंट्स को प्लॉट करना है बच्चों। पहले वाले क्वेश्चन में हमने इस वाले क्वेश्चन में नॉर्मली किया था, इस वाले क्वेश्चन में हम graph paper के थ्रू सॉल्व करेंगे। ठीक है, समझ आ रही बात, करेक्ट है। चलो सबसे पहले हम ए को देखते हैं। ए के कोऑर्डिनेट से टू कोमा वन, टू यानी एक्स चलना है, टू और वन चलना है आपको वाई। चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं जीरो से स्टार्ट करूंगा, समझ में आ गया होगा ये एक्स है, ये एक्स डैश है, वाई है, वाई डैश है। मैंने प्लॉटिंग कर रखी है, जीरो से वन टू थ्री ऐसे माइनस वन माइनस टू, ऊपर प्लस, सॉरी ऊपर प्लस और नीचे माइनस। क्लियर है, इतना तो सबको आता ही है, आपको कोई दिक्कत ही नहीं है यहाँ पर। अब हम देखते हैं, प्लॉट करते हैं, उसके बाद फिगर पे बात करेंगे। स्टेप वन देखते हैं। ए को मैंने देखा टू कॉमा वन, वीडियो पॉज करो, आपके साइड से भी आप ये क्वेश्चन ट्राई कर सकते हो, डिफिकल्ट नहीं है बिल्कुल भी। प्लॉट करना आपको पॉइंट्स आ चुका है, कुछ नहीं तो पॉइंट से प्लॉट करो। अच्छा जीरो से स्टार्ट किया, वन चला, फिर मैं टू चला, तो यहाँ पहुंच गया मैं, लेकिन स्टॉप नहीं होना है मुझे, यहाँ पर रुकना नहीं है, यहाँ पर ये मेरा पॉइंट नहीं है। यहाँ से मुझे वाई एक्सेस चलना है वन, तो मैं ऊपर चलूंगा, पॉजिटिवली वन है, ये वन आ गया, आ गया मेरा ए, इसको मैंने ए नाम दिया, टू कोमा वन मैंने इसको लिख दिया है, करेक्ट है। चलो एक पॉइंट तो प्लॉट हो गया। सेम एज मैंने बी किया, सबसे पहले माइनस वन चलना है, जीरो से एक्स डायरेक्शन में माइनस वन, तो इधर जाऊंगा मैं, इधर इधर इस साइड, इस साइड, तो माइनस वन में चला, ये आ गया मेरा माइनस वन, रुकना नहीं है, वाई चलना है कितना बच्चों, वन चलना है, वन, ये आ गया वन, करेक्ट है। तो बी के कोऑर्डिनेट कितने हो गए बच्चों, बी कितना हो गया minus one comma one, correct है, बिल्कुल सही बात है, जो दे रखा है वही हम करते चले जा चले जा रहे हैं। अब सी को देखो बच्चों, सी में कितना मजा आता है, देखो हमें सब पता होता है हर क्वाड्रेंट्स के बारे में, इसके बारे में पता था मुझे कहाँ बनेगा, इसके बारे में पता था क्यों, और इसके बारे में भी पता है कैसे, क्योंकि दोनों प्लस है तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएगा, फर्स्ट वाला नेगेटिव है, सेकंड वाला पॉजिटिव है तो सेकंड क्वाड्रेंट में, दोनों नेगेटिव है तो थर्ड क्वाड्रेंट में, और इस केस में आपका पहला पॉजिटिव दूसरा नेगेटिव तो फोर्थ क्वाड्रेंट है, फोर्थ क्वाड्रेंट में इसको हम यूज करेंगे। अब मैं सी की बात करता हूं तो पहले माइनस वन चलना है, माइनस वन चला गया, उसके बाद माइनस टू यानी डाउन जाना है मेरे को, चला गया मैं, समझ आया। सेम एज मैंने डी को प्लॉट किया है, पहले पॉजिटिव टू जाऊंगा, उसके बाद आपको वाई चलना है तो वाई डायरेक्शन तो ऐसी होती है, वाई वाला डायरेक्शन है तो नेगेटिव जाना है बस टू, ये आ गया। चारों पॉइंट्स मैंने graph paper पर बच्चों प्लॉट कर दिए हैं। अब मुझे निकालना है एरिया, कैसे निकलेगा? सबसे पहले जो मैंने पॉइंट्स को प्लॉट किया है उन सारे पॉइंट्स को मैंने मिला दिया। देखो तो मैंने एक फिगर देखा तो ये तो जस्ट लाइक एक स्क्वायर या एक रेक्टेंगल बन रहा है, क्योंकि स्क्वायर भी क्या बनता है, क्या होता है स्क्वायर, एक रेक्टेंगल का ही पार्ट है। रेक्टेंगल में अगर आपको लेंथ और ब्रेड्थ को इक्वल कर दो तो वो स्क्वायर बन जाता है बच्चों, ठीक है। तो यहां पर हमने देखा कि एक रेक्टेंगल बन रहा है और रेक्टेंगल का फॉर्मूला बच्चों में पता है क्या होता है, area base into height, clear, यानी उस, या फिर आप लेंथ इंटू ब्रेड्थ भी बोल सकते हो, बेस इंटू हाइट बोलो या लेंथ इंटू इंटू ब्रेड्थ बोल सकते हो। तो लेंथ मैंने ली इसकी, लेंथ मैं निकालता हूं, यहाँ पर मैंने लिखा है लेंथ इंटू ब्रेड्थ। लेंथ मैंने बच्चों निकाली है, लेंथ कितनी होगी इसकी, कितनी होगी यहाँ सी डी, सी डी इसकी लेंथ में लेता हूँ, और ब्रेड्थ अगर मैं लूंगा यहाँ पर बेसिकली तो एडी लूंगा, तो एडी और सीडी मुझे निकालना है। तो सीडी मैंने कैसे निकाला बच्चों कि सी से चला मैं पहले तो इस पॉइंट तक, जीरो तक, यहाँ तक, मेन लाइन तक, वाई एक्सिस तक, तो यहाँ देखा वन था, और फिर यहाँ से मैं यहाँ तक चला, ये टू था, तो टोटल मिला के टू और वन, टोटल मिला के थ्री हो गया, तो ये लिख दिया मैंने वन प्लस टू बराबर थ्री। सेम एज मेरे को ए डी निकालना है, तो डी से पहले मैं यहाँ चला इस एक्सेस तक, एक्स एक्सेस तक, तो कितना चला, टू चला। उसके बाद फिर यहां से मैं कहाँ चला गया, ये देखो टू से ये ऊपर की साइड ये वन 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 है ना, तो टोटल मिलाकर ये कितना हो गया थ्री। क्लियर है, मैंने लिख दिया टू प्लस वन थ्री। नाउ हम थ्री को और थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, एल इंटू बी आ जाएगा नाइन। तो ये है बच्चों आपका आंसर। कितना इजी सा क्वेश्चन था, बस प्लॉट करना है डायरेक्ट, उसके बाद तो छोटे छोटे फॉर्मूला आपको ऑलरेडी आते हैं बच्चों, ठीक है। तो ऐसे करना होता है ये फोर मार्क्स का क्वेश्चन। अच्छा, इसमें एक छोटी सी मिस्टेक है। क्या मिस्टेक है? मिस्टेक नहीं बोलेंगे उसको, मैंने स्किप कर दिया, मैंने बोल दिया है, वो पार्ट है स्टेप्स का। अगर फोर मार्क्स में क्वेश्चन आएगा तो आपको स्टेप्स भी लिखना है, किस तरह से आपने क्वेश्चन सोल्व किया है। अब हम इसी पार्ट में आगे बढ़ते हुए एक छोटा सा टॉपिक समझते हैं बच्चों, बहुत ही अच्छा टॉपिक है आपका समझना। Finding mirror image of a point, यानी पर्टिकुलर आपको कोऑर्डिनेट के अंदर एक पॉइंट दे दिया जाएगा, जैसे अभी दिया था P Q R S A B C D, उसकी आपको Mirror Image बताना है, यानी मिरर में उसको देखने पर वो कौन से कोऑर्डिनेट में नजर आएगा या उसके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, ये हमें बताना है। क्वेश्चन आते हैं, चलो देखते हैं क्या चीज है ये। जैसे कि मैंने एग्जांपल लिया, क्लियर, Mirror Image बना रहा हूं मैं, इमेज इन एक्स एक्सिस की मैं बात कर रहा हूं, ये ना मेरा एक्स एक्सिस, यानी यहां पर मैं कुछ रखूंगा और उसको इधर देखूंगा तो रिजल्ट क्या बनता है वो मैं चेक करूंगा। एक्स एक्सिस की बात कर रहा हूं, एक्स, तो यानी जो भी मैं पॉइंट रख रहा हूं इधर या इधर इधर, उसको मैं ऑपोजिट साइड देखूंगा, इधर इधर देखना है मुझे। ये है आपका मिरर, यहां पर आ गया मिरर, एक्स एक्सिस मिरर। तो मैंने पॉइंट लिया बच्चों ए टू कोमा थ्री, समझ आ रहा है, जीरो से वन, वन से टू चला, दिख रहा होगा आपको जीरो से वन, वन से टू, ये आ गया आपका ए, समझ रहे हो। तो ए आ गया टू कोमा थ्री में पहुंच चुका हूं, प्लॉट करना आपको आता ही ये पॉइंट। अब इसकी Mirror Image देखते हैं बच्चों, तो जैसे ही मैंने ऑपोजिट देखा, मिरर में क्या होता है, आपको इतना नॉलेज होना चाहिए कि मिरर में इक्वल डिस्टेंस में इमेज बनती है, ध्यान रखना, जितना बाहर आप मिरर, मिरर के हो उतना ही मिरर के अंदर आपकी इमेज बनेगी अंदर की तरफ, ठीक है। तो हमने देखा यहाँ पर ए उतना ही नीचे डाउन ये जाएगा ए। अच्छा, यहाँ पर थ्री था, यहां से यहां तक के डिस्टेंस थ्री, तो यहां से यहां तक के डिस्टेंस भी थ्री होगी, लेकिन यहां पर आ गया है अब डिफरेंस। क्या डिफरेंस आ गया बच्चों, यहां पर जो इमेज बनेगी ना आपको, आपकी जो देखो यहां पर इतना तो इक्वल बन रहा है, यहाँ भी पॉजिटिवली वेरी किया है, यहाँ भी पॉजिटिव, तो यहाँ भी पॉजिटिव वेरी करेगा। लेकिन बच्चों वाई डायरेक्शन जो है वो इस बार आपका नेगेटिव बन चुका है, तो रिजल्ट क्या बन जाएगा, टू कोमा माइनस थ्री। इजी था, बड़ा इजी था। मतलब जिस क्वाड्रेंट में आप देख रहे हो ना उस क्वाड्रेंट के आपको symbols plus minus sign use करना है बस, जहां मिरर है। अब ये करो आप फटाफट से, कैसे करोगे, जैसे सेकंड क्वाड्रेंट में बन रहा है ये, तो यहाँ पर हमने देखा कि माइनस थ्री कोमा वन है, इसको मैंने मिरर में देखा तो डिस्टेंस तो जितनी इसकी उतनी इसकी होगी। क्लियर, समझ पा रहे हो? तो यानी ये वन होगा तो ये भी वन होगा, लेकिन अंतर क्या आ गया, वो नेगेटिव बन जाएगा। ठीक है भाई, ये तो नेगेटिव दोनों साइड ही इक्वल आता है, ये भी नेगेटिव होता है, लेकिन फर्क पड़ रहा है इसमें। तो इस क्वाड्रेंट में मुझे पता है दोनों नेगेटिव होता है, तो बेसिकली इसकी Mirror Image अगर मैं इसको देखते हुए बनाऊंगा एक्स एक्सिस के थ्रू, तो रिजल्ट आपका दोनों नेगेटिव है। समझ पा रहे हो? बाकी देखो क्वाड्रेंट्स जो नंबर है वो इक्वल थे, इक्वल है ना दोनों साइड। अब आते हैं हम वाई एक्सिस के बारे में बात कर लेते हैं। भाई एक्स मैं समझ गया हूँ, सेम एज आपसे क्वेश्चन आ जाता है बच्चों कि ये आपका मिरर है वाई एक्सिस, अगर यहाँ पर इमेज है तो बताओ यहाँ क्या इमेज बनेगी उसकी, और यहाँ पर कोई रखा हुआ है पार्ट पॉइंट तो इसकी इमेज यहाँ क्या बनेगी इस कोऑर्डिनेट की। उल्टा भी पूछ सकते हैं, यहाँ पर अगर दे रखा है तो इसकी इमेज क्या बनेगी। क्वेश्चन करना है आपको, समझना है। एक मैं बता देता हूं आपको पहला वाला, अगर मैंने सी पॉइंट लिया फाइव कोमा वन, दोनों पॉजिटिव है इसलिए फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, मिरर में उतने ही डिफरेंस में वो इमेज बनेगी, समझ रहे हो, मिरर के अंदर उतनी ही डीप वो इमेज बनेगी, यानी ये जो डिफरेंस है, इतना जो डिस्टेंस गई है मेरी, कितनी गई है टोटल, ये फाइव है, तो अंदर भी फाइव जाना पड़ेगा हमें, फाइव जाना पड़ेगा। लेकिन अब डिफरेंस क्या होगा बच्चों, नेगेटिव हम यूज करेंगे, नेगेटिव, क्लियर, क्योंकि इस क्वाड्रेंट में X axis, X coordinate negative होता है, समझ पा रहे हो, क्लियर है। तो यहां पर सी फाइव कोमा वन थी, यहां पर भी फाइव कोमा वन ही बनेगी, लेकिन सिंबल्स में डिफरेंस आएगा। इस क्वाड्रेंट में एक्स जो होता है वो नेगेटिव होता है, वाई आपका पॉजिटिव होता है, ठीक है, समझ पा रहे हो। तो अंदर डीप बनेगी इमेज, यहीं पर बनेगी, तो रिजल्ट आपका ये बन जाएगा। इस क्वेश्चन को लास्ट वाले को आपको बच्चों ट्राई करना है, सिक्स कोमा माइनस टू को सेम का सेम यहाँ बन जाएगा as a D, D dash जो भी लिखा है मैंने, समझ पा रहे हो। तो ये था बच्चों आज का कंसेप्ट, Mirror Image हमने समझा, हमने ट्राइंगल्स का, रेक्टेंगल्स का एरिया निकालना समझा, किसके थ्रू, COORDINATE GEOMETRY। बाकी पूरा चैप्टर हमने अच्छे से समझ लिया है। ये आपका फाइनल वीडियो था COORDINATE GEOMETRY का। कुछ टॉपिक्स अगर आपको और भी चाहिए तो आप मैसेज कर दीजिएगा COORDINATE GEOMETRY में, वो भी मैं पढ़ा दूंगा नाइन्थ में, ठीक बात। तो बच्चों कैसा लगा मेरा आज का वीडियो, आई होप आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। सारी वीडियोस को देखो, अगर कुछ समझ नहीं पा रहे हो तो पूरा COORDINATE GEOMETRY की सारी वीडियोस को ट्राई करो, ठीक है। तो बच्चों आज की वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। बने रहिएगा मेरे साथ में, सब्सक्राइब करो इस चैनल को और आगे से आगे फैलाओ, ताकि जो बच्चे चाहते हैं आगे बढ़ना और अच्छे से फ्री ऑफ कॉस्ट सीखना, तो आराम से मेरे साथ जुड़ सकते हैं। थैंक यू बच्चों, thank you, thanks a lot, bye bye.